तो आज हम poverty के बारे में बात करेंगे कि क्या होती है poverty. तो poverty वो कंडीशन होती है जिसमें फाइनेंशियल रिसोर्सेज काफ़ी कम होते हैं, इतने कम होते हैं कि एक मिनिमम लिविंग स्टैंडर्ड भी मेंटेन कर पाना काफ़ी मुश्किल होता है। जैसे कि जो बेसिक नीड्स होती हैं फूड, शेल्टर एंड क्लोथ्स, तो ये भी फुलफिल नहीं हो पाते। तो जब ये नीड्स भी फुलफिल नहीं हो पाती हैं किसी कंडीशन में, तो उसी कंडीशन को हम poverty कहते हैं। वर्ल्ड बैंक की माने तो वर्ल्ड बैंक ने भी poverty को डिफाइन किया है कि ये वही कंडीशन होती है जब आपके पास कमी होती है काफ़ी सारे चीज़ों की एंड काफ़ी मल्टी डायमेंशंस होती हैं, इसके मैनी डायमेंशंस होते हैं, यानी कि आपके पास लो इनकम होती हैं, आप बेसिक चीज़ जो है अपने लिए नहीं इकट्ठा कर पाते हैं जो कि आपके सर्वाइवल के लिए ज़रूरी होती हैं, जैसे कि फूड, शेल्टर, क्लोथ। तो ये सब जब ये बेसिक चीज़ें भी आपको नहीं मिल पाती हैं तो उसी कंडीशन को poverty कहते हैं। ठीक है, टाइप्स ऑफ poverty की बात करें तो दो तरह की poverty होती है। पहली है एब्सोल्यूट poverty एंड सेकेंड है रिलेटिव poverty. एब्सोल्यूट poverty वो कंडीशन होती है जिसमें जो हाउस होल्ड की इनकम होती है वो इतनी कम होती है कि जो मिनिमम बेसिक स्टैंडर्ड है वो भी मेंटेन नहीं हो पाता है, यानी कि जो बेसिक नीड्स हैं फूड, शेल्टर और हाउसिंग, ये, ये भी फुलफिल नहीं हो पाती हैं। सेकंड है रिलेटिव poverty. तो इस तरह की जो poverty होती है इसे सोशल पर्सपेक्टिव के हिसाब से डिफाइन किया जाता है, यानी कि कंपैरिजन होता है लिविंग स्टैंडर्ड के बेसिस पर कि सपोज यूपी के लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड कैसा है, एमपी के लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड कैसा है, या फिर इंडिया के लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड कैसा है, चाइना के लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड कैसा है। तो उस बेसिस पर जो है इसमें poverty को डिफाइन किया जाता है एंड इनकम इनइक्वालिटी भी डिफाइन की जाती है रिलेटिव poverty के बेसिस पर। तो इसमें इस तरह से कंपेरिजन किया जाता है लिविंग स्टैंडर्ड के बेसिस पर। नेक्स्ट है causes of poverty in India, यानी कि poverty के क्या कारण हैं, क्या कारण है गरीबी के, तो वो देखते हैं। फर्स्ट है पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, यानी कि पॉपुलेशन जो है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है। अगर हम पिछले 45 सालों की बात करें तो 2.2% की रेट से जो है हर साल पॉपुलेशन इंक्रीज़ हो रही है एंड हर साल जो है 17 मिलियन लोग जो हैं वो ऐड होते हैं पॉपुलेशन में। सो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है, जिसकी वजह से जो है वो कंजप्शन इंक्रीज़ होता है। सो एक ये रीज़न भी है कि पॉपुलेशन का काफ़ी तेज़ी से बढ़ना भी एक poverty का रीज़न होता है। तो सेकंड रीज़न है लो एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी, यानी कि एग्रीकल्चर सेक्टर में काफ़ी प्रोडक्टिविटी लो है। अब इसका क्या रीज़न है कि क्यों लो होती है इतनी प्रोडक्टिविटी, तो काफ़ी छोटे-छोटे लैंड होते हैं, पीस ऑफ लैंड होते हैं, जिसकी वजह से जो है आउटपुट ज़्यादा नहीं आ पाता है। लैक ऑफ कैपिटल, कैपिटल कम होती है, इलिटरेसी होती है, न्यू टेक्नोलॉजी, यानी कि फार्मर्स जो हैं वो न्यू टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल अच्छे से नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से जो है वो प्रोडक्टिविटी काफ़ी कम आती है। ट्रेडिशनल मेथड का यूज़ किया जाता है कल्टीवेशन के टाइम पे और वेस्टेज काफ़ी ज़्यादा होती है स्टोरेज में। तो ये सारे कुछ रीज़न हैं जिसकी वजह से एग्रीकल्चर सेक्टर में प्रोडक्टिविटी काफ़ी कम आती है। सो एक ये रीज़न भी है poverty का, क्योंकि हमारी जो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलेशन है वो एग्रीकल्चर सेक्टर पे डिपेंड है और अगर एग्रीकल्चर सेक्टर से ही प्रोडक्टिविटी कम आएगी तो उनका जो लिविंग स्टैंडर्ड है वो ऑटोमेटिकली काफ़ी पुअर होगा।
Inefficient resources and utilization, so इसमें under employment and disguised unemployment जो है वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है हमारी कंट्री में। बेसिकली ये जो है ये फार्मिंग सेक्टर या एग्रीकल्चर सेक्टर में काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। अब क्या होती है under employment and disguised unemployment, वो देख लेते हैं। तो फॉर एग्जांपल अगर किसी काम को करने में चार लोगों की ज़रूरत है बट वहाँ पे दस लोग काम कर रहे हैं, तो इसका मतलब जो छः लोग हैं वो अनएम्प्लॉयड हैं, ठीक है। और इसकी वजह से क्या होता है, लो एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी होती है, क्योंकि पूरी फैमिली जो है वो एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व होती है, चाहे उतनी ज़रूरत हो या ना हो, लेकिन फिर भी जो है वो लोग इन्वॉल्व रहते हैं, तो जिसकी वजह से जो प्रोडक्टिविटी है वो काफ़ी कम होती है, आउटपुट काफ़ी कम आता है और जो उनका लिविंग स्टैंडर्ड है वो भी बिल्कुल इम्प्रूव नहीं होता है, वो भी बिल्कुल वैसा का वैसा ही रहता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है अनएम्प्लॉयमेंट। तो अनएम्प्लॉयमेंट भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर है poverty के लिए, क्योंकि पॉपुलेशन काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज़ हो रही है बट जॉब्स नहीं इंक्रीज़ हो रही हैं, जॉब्स क्रिएट नहीं हो रही हैं, तो जिसकी वजह से जो है वो मिसमैच होता है डिमांड में एंड सप्लाई में, यानी कि डिमांड तो बढ़ रही है, लोग जॉब के लिए तैयार हो रहे हैं बट उतनी जॉब प्रोवाइड नहीं करा पा रहे हैं, तो ये भी एक मिसमैच क्रिएट होता है, क्योस क्रिएट हो जाता है। सो ये कुछ रीजंस हैं कि poverty के क्या रीज़न है इंडिया में। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है poverty alleviation programme in India, यानी कि poverty को कम करने के लिए कुछ प्रोग्राम चलाए हैं गवर्नमेंट ने। सो देखते हैं कि कौन-कौन से प्रोग्राम हैं जो गवर्नमेंट ने स्टार्ट किए हैं poverty को कम करने के लिए। फर्स्ट है Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, यानी कि एम जी नरेगा 2005। इस एक्ट के अकॉर्डिंग 100 डेज़ का एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड किया जाता है हर साल रूरल पुअर को, रूरल हाउस होल्ड को, ताकि जो गांव के लोग हैं उनका जो लिविंग स्टैंडर्ड है उसको थोड़ा इंप्रूव किया जा सके, ठीक है। सेकंड है national urban livelihood mission. So इसमें जो है वो स्किल डेवलपमेंट पे काफ़ी ज़्यादा फोकस किया जाता है ताकि लोगों में स्किल को डेवलप किया जा सके एंड उनको जो है वो जॉब प्रोवाइड की जा सके, ठीक है। थर्ड पॉइंट है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। तो इसका, इसमें भी जो मेन फोकस रहता है वो स्किल डेवलपमेंट पर ही रहता है एंड उन लोगों को टारगेट किया जाता है बेसिकली जो क्लास टेंथ या ट्वेल्थ में जो ड्रॉप आउट होते हैं तो उनको टारगेट किया जाता है ताकि उनमें स्किल डेवलप करके उनको एक अच्छी जॉब प्रोवाइड की जा सके और यूथ को जो है वो सही डायरेक्शन दी जा सके। फोर्थ पॉइंट है प्रधानमंत्री जनधन योजना। इसका जो एम है कि डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र करना है, सब्सिडी, पेंशन या इंश्योरेंस वगैरह के जो बेनिफिट होते हैं, गवर्नमेंट की जो स्कीम्स होती हैं तो उनका बेनिफिट डायरेक्टली ट्रांसफर करना है बेनिफिशियरी के अकाउंट में। एंड जो अनबैंक्ड लोग हैं, जो बैंकों से कनेक्टेड नहीं है, उनके पास तक बैंकों की सर्विस पहुंचानी है, लोगों को फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट करना है, लोगों के पास तक फाइनेंशियल सर्विसेज को पहुंचाना है कि लोगों को बैंकों तक कनेक्ट किया जा सके, गवर्नमेंट स्कीम्स का जो बेनिफिट है उसे ग्रास रूट लेवल तक पहुंचाया जा सके। So this is all about poverty. I hope you like this video. Thank you, have a nice day.